Hello aspirants, welcome to IFAS। तो इस बार जेआरएफ पार geography के अंदर आप लोगों का आज से हम लोग geomorphology को लेकर एक हमारा क्वेश्चन सीरीज चलने वाला है फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल ऑनवर्ड्स। अप्रैल फूल नहीं है सच में, ठीक है। छह बजे शाम को हम लोग स्टार्ट करेंगे, रोज हमारा ये होने वाला है जब तक आपका महाराष्ट्र सेट हो और या फिर ugc net हो, इसको हम लोग कवर करेंगे। ये जो पर्टिकुलर यूनिट है, आपको पता है सेट और नेट का जो एग्जाम होता है वो, अ, जो सिलेबस होता है वो जनरली सेम होता है, है ना। तो सबसे पहली यूनिट है geomorphology, उसी को हम लोग आज पढ़ने वाले हैं, ठीक है। उसके जो क्वेश्चंस होते हैं वो मैं लेकर आ-, आऊंगा, पूरे हफ्ते हमारी ये यूनिट चलेगी, ठीक है। रीचा सर क्वेश्चंस हिंदी में भी रखिएगा, जरूर हिंदी में भी मैं आपको बताऊंगा, बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी रीचा। तो जो भी हिंदी मीडियम या फिर इंग्लिश मीडियम, आप कोई से भी मीडियम के एस्पायरेंट्स हो, आपको लैंग्वेज की वजह से प्रॉब्लम नहीं आने दूंगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। और अगर आपको कुछ भी दिक्कत हो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं आपको सॉल्व करूंगा पक्का, ठीक है ना। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। टॉपिक मैं बता ही चुका हूं आपको हम लोग क्या करने वाले हैं। मैंने इस तरह से क्वेश्चंस डिजाइन किए हैं स्टूडेंट्स, इसमें geomorphology के जो क्वेश्चंस हैं वो तो होंगे ही, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स, हमारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और एक है एमपीक्यूज। तो आपके मन में क्या एमपीक्यूज क्या होता है? MPQs means most probable questions. तो इन तीनों का, तीनों का कॉम्बिनेशन होगा। वो प्रीवियस ईयर में कौन से पूछे गए थे, एमसीक्यूज कौन कौन से थे और उनसे नए क्वेश्चंस कौन से जनरेट हो सकते हैं। बिकॉज आपको पता है exact previous year question paper तो कभी नहीं पूछा जाता है। ये बात एग्री करोगे कि नहीं करोगे? कमेंट बॉक्स में बताओ कि जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर क्वेश्चंस होते हैं वो आपको वापस नहीं पूछे जा सकते, उस बेस के ऊपर, उस कॉन्सेप्ट के ऊपर वो क्वेश्चन वापस पूछे जाते हैं। Will you agree with और नॉट? चलिए, तो सबसे पहला मैं अगर क्वेश्चन लूं आपके सामने वो है ये, ध्यान से सुनना, ठीक है। जुल्फिकार, आपने नाम चेंज कर लिया, hello how are you, I am fine very good. Holi चली गई है, ठीक है, जो भी अपनी वीकेंड था वो खत्म हो गया, अब हम लोग पढ़ाई के मोड पे आ जाएं, ठीक है। मैं भी आ चुका हूं आपको मेंटरशिप के प्रोवाइड करने में, आपको पूरे हफ्ते, अ, कॉन्सेप्ट के माध्यम से एंगेज रखा है। ऑफ टॉपिक मैंने आपको बताया कि किस तरह से क्वालिफाई कर सकते हो, जेआरएफ में ग्रांट्स क्या मिलती हैं, आप उनको जाकर देखिए, आप चैनल को एक्सप्लोर कीजिए, बहुत सारी चीजें आपको पता चलेंगी, ठीक है। साथ ही साथ में जो भी मैं आपको शॉर्ट्स के माध्यम से छोटे-छोटे जो, आ, हमारे वीडियोस होते हैं ना साठ सेकंड के अंडर में, इनको हम लोग शॉर्ट्स कहते हैं, उसमें आपको बहुत सारी ट्रिक्स देता हूं, जानकारी देता हूं, वो जाकर आप जरूर पढ़ें, बिकॉज वहां से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये क्वेश्चन आपके सामने है, Which of the following sequences accurately represents the order of landforms created by the fluvial erosion cycle? देखो कोई दिक्कत नहीं है, मतलब आपको इनको किस तरह से इरोजन हुआ है उस तरह से आपको सीक्वेंसिंग करनी है, ठीक है। ले-, ये सारे के सारे लैंडफॉर्म्स हैं, आपको मैं डिटेल में आपको बताऊंगा। पहले आप इस क्वेश्चन को जल्दी से सॉल्व कीजिए। तो जुल्फिकार जी कह रहे हैं A is the correct answer. What about others? सभी लोग पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है, एवरीवन विल पार्टिसिपेट। चलो एक, एक क्वेश्चन, एक आंसर आया ए, व्हाट अबाउट अदर्स? क्या हुआ भाई? फ्लूवियल इरोजन साइकिल क्या होती है? फ्लूवियल इरोजन साइकिल, रिचा, जो भी बच्चे लाइव देख रहे हैं पार्टिसिपेट कीजिए, बिकॉज अगर आप यहां पर आपका उत्तर गलत भी हो जाता है ना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बिट्टू आ गए हैं, ए हेलो हेलो बिट्टू, जल्दी से इसका आंसर दीजिए, जल्दी जल्दी, जैसे कि हम लोग कम समय में ज्यादा, अ, क्वेश्चन कर पाए और आपका जो भी आप समय दे रहे हो ना वो प्रोडक्टिव हो सके। तो जुल्फिकार जी का जो है वो क्वेश्चन आंसर चेंज हो रहा है, वो ए या डी में कंफ्यूज हो रहे हैं। What about others, what happened? Fluvial cycle में आपको देखो थोड़ी सी चीट कोड बता देता हूं, ठीक है। आप मेरे अच्छे स्टूडेंट हो, प्यारे स्टूडेंट्स हो, तो मैं आपको चीट कोड दे देता हूं कि फ्लूवियल इरोजन साइकिल का मतलब होता है जो रिवर्स के द्वारा कटाव होता है, रिवर्स के द्वारा जो इरोजन होता है। जब रिवर इस तरह से बह रही होती है, है ना, तो बीच में जो भी लैंडफॉर्म आता है वहां पर ये काटती हुई चलती है इसको, है ना। अगर मान लो यहां पर कोई हार्ड रॉक्स आ गई, इससे कटाव नहीं हुआ तो अपना रास्ता बदल लेती है इस तरह से। इनको क्या कहते हैं? मिएंडर्स कहते हैं, ठीक है। अब सपोज करो कि फ्यूचर में ये पार्ट कट हो गया तो इसे कहा जाता है ऑक्सबो लेक। तो अलग-अलग तरह के जो लैंडफॉर्म्स होते हैं वो हमारी रिवर्स क्या करती हैं, बनाती हैं। उन्हीं का ही नाम पूछा गया है कि पहले क्या बनता है और बाद में क्या बनता है। बिट्टू कह रहे हैं ए और जुल्फिकार जी कह रहे हैं sir option D is correct. चलो आंसर देख लेते हैं। आंसर है ए, ठीक है। गॉर्ज, फिर पिडमोंट प्लेन, फिर फ्लड प्लेन और फिर आता है डेल्टा। तो Zulfikar ji A was the correct answer. और देखो आपने पहले ए ही बोला था, ज्यादा सोचने की वजह से आपने डी बोल दिया। अब इसका मतलब ये नहीं कि आप सही नहीं हैं, आप गलत सोच रहे हैं, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है। इसका मतलब ये है कि आपको एक प्रैक्टिस करने का मौका मिल रहा है कि अच्छा जो चीज मैं पहले सोच रहा था वो सही थी और बाद में मैंने जो चीज की वो गलत हो गई, ठीक है, बस इतनी सी बात है। ओके, अब मैं आपको बता देता हूं कि ये गॉर्ज होता क्या है। नदी इस तरह से प्रभावित हो रही है, है ना, और किसी लैंडमास को उसने बहुत ही डीप डीप में काट दिया, एकदम अचानक से खड्डा हो जाता है ना। आपने देखा होगा कि बहुत सारे जैसे रिवर्स यहां से बह रही है और अचानक से यहां पर एक विशाल जो है दरार जैसी हो जाती है, क्रैक्स हो जाते हैं, यहां पर वैलीज बन जाती है, उसे गॉर्ज कहते हैं। और उसी से वाटरफॉल होता है कि हवा इस तरह से चल रही है, जो पानी इस तरह से चल रहा है और अचानक से 90 डिग्री के एंगल पर वो पानी है नीचे की तरफ गिरता है, उससे वाटरफॉल बनते हैं, तो वो गॉर्ज होते हैं। अब रिवर बह रही है, बह रही है, बहुत सालों से यहां पर बह रही है, इस तरह से दिख रहा है आपको। तो ये क्या करेगी, ये इसको काटेगी, ये इस लैंडफॉर्म को काटेगी। पहला, पहले ये पूरा माउंटेन था और इसको उसने काट कर कर काट काट कर एक, एक गहरी खाई टाइप बना दी, उसे हम लोग गॉर्ज कहते हैं, ठीक है। तो ये सबसे पहले बनता है इन चा, इनके अंदर से, इन चारों में से। उसके बाद में आता है हमारा पिडमोंट प्लेन, ठीक है। यहां तक समझ में आ गया कि गॉर्ज कैसे बनता है। इसको जॉर्ज बोलो, गॉर्ज बोलो, वो आपके ऊपर डिपेंड है। प्रोनाउंसिएशन का काम मैं आपके ऊपर छोड़ देता हूं, ठीक है। देखिए फिर आता है पिडमोंट प्लेन। तो पिडमोंट प्लेन क्या होता है, देखो ये अपना माउंटेन है, ये एक पर्वत श्रेणी मैंने बना दी, माउंटेन है। जब माउंटेन बन जाती है तो ये क्या है, ये माउंटेन का फुट है, पैर है इसका, विशाल का है हमारा माउंटेन, और यहां से नदियां बह रही है और उसके बाद में यहां पर आकर वो स्लो हो जाती है, फुट है, माउंटेन का पैर है। तो यहां पर तो बनते हैं गॉर्ज या जॉर्ज, कुछ भी आप कहिए। उसके बाद में नीचे की तरफ बनते हैं पिडमोंट प्लेन्स, ठीक है। तो पिडमोंट जो प्लेन होते हैं वो गॉर्ज के मुकाबले क्या होते हैं, गॉर्ज तो बहुत स्टीप होते हैं, बहुत गहरे होते हैं, बट जो पिडमोंट प्लेन होते हैं वो इसकी फुट पे होने की वजह से, माउंटेन के फुट पे होने की वजह से वो क्या हो जाते हैं, एकदम जेंटल स्लोप्स हो जाते हैं। जो ढलान होती है वो बहुत ही जेंटल हो जाती है, तीखी नहीं रहती है as comparison to what, gorges. तो इसलिए हम लोगों ने क्या रखा है, गॉर्ज के बाद में पिडमोंट प्लेन्स को रखा है, ठीक है। चलिए अब ये जो पिडमोंट जो शब्द है स्टूडेंट्स, मैं आपको देखो सारा ज्ञान दूंगा। पिडमोंट शब्द कहां से आया है, पाइड, जिसका मतलब होता है फुट, और मोंटे का मतलब होता है माउंटेन। तो आप कभी नहीं भूलोगे। आई बात समझ में? ये आपको मैंने ट्रिक बता दी पिडमोंट को याद रखने की, कैसी लगी बताइए कमेंट बॉक्स में। पिड का मतलब फुट और मोंट का मतलब माउंटेन, और ये कौन सा शब्द है, इटालियन है, इटालियन शब्द है।
ओके, चलो बहुत अच्छा। अपने यहां पर कहां पाया जाता है पिडमोंट जोन? हमारे यहां पर वेस्टर्न जो घाट्स हैं, जिन्हें हम लोग सह्याद्रीज भी बोलते हैं, जैसे अगर मैंने ये मैप बनाया तो यहां पर हमारा जो वेस्टर्न घाट होता है जिनको सह्याद्री बोला जाता है, वहां पर पिडमोंट जोन अवेलेबल है। उसी प्रकार पिडमोंट, पिडमोंट जो प्लेन्स पाए जाते हैं वो हमारे अपलाशन माउंटेन्स जो कि अपने नॉर्थ अमेरिका पर है वहां भी पाए जाते हैं। परफेक्ट। उसके बाद में आता है फ्लड प्लेन। तो फ्लड प्लेन कौन सा है? ये जो प्लेन्स दिख रहे हैं ये पिडमोंट है, और उसके बाद में यहां पर जो प्लेन्स हैं ये हमारे व्हाट इज इट, ये फ्लड प्लेन्स कहलाते हैं। फ्लड प्लेन्स का मतलब होता है कि जो रिवर्स बह रही है, रिवर इज फ्लोइंग, जब रिवर बहकर उफान पर होती है तो उसके अंदर के जो सेडिमेंट्स होते हैं वो आपस में डिपॉजिट होते हुए चलते हैं। कहां पर? ये देखो, कैन यू सी दिस, यहां पर डिपॉजिट होते हुए चलते हैं। तो ये क्या है? ये फ्लड प्लेन्स कहलाते हैं, और यहीं पर खेती होती है, एग्रीकल्चर होता है। आई बात समझ में? तो ये हमारा तीसरे नंबर पर आता है। और उसके बाद में आता है हमारा what, delta. Can you see the delta? Delta होता क्या है? जब रिवर ऊपर से बहती हुई आ रही है तो आप सोचिए कितना सारा कंकड़ पत्थर, डेब्रीज, बड़े-बड़े रॉक्स लेकर आ रही होंगी। एग्री करोगे ना? अब इतने कई किलोमीटर, सैकड़ों किलोमीटर जब बहकर यहां पर जब आती है, इस एरिया में आती है, ओशन से मिलने ही वाली होती है, तो क्या होता है, वो भारी हो जाती है। यहां पर, यहां पर आकर उसके अंदर खूब सारा जो डेब्रीज है, रॉक्स है, मिट्टी है ना, कूड़ा कचरा जो भी है, वो सारा का सारा यहां पर वो डिपॉजिट कर देती है, क्योंकि भारी हो जाती है वो, उसके पास कैपेसिटी नहीं होती है कि वो सारा का सारा ओशियन के अंदर बहा सके। ठीक है, तो इससे डेल्टा बन जाते हैं। और वो जो मिट्टी लाई जाती है वो बड़ी ही उपजाऊ मिट्टी होती है। कौन सी मिट्टी होती है? एलुवियल सॉइल होती है। तो देखो नया क्वेश्चन जनरेट हो गया कि सबसे उपजाऊ मिट्टी एलुवियल सॉइल कहलाती है। गॉट द पॉइंट? चलो, और देखो हर साल रिवर जो होती है वो हमेशा फ्लड फ्लड करती है, बाढ़ लेकर आती है, साथ साथ नई मिट्टी लेकर आती है, पुरानी ले देकर चली जाती, पुरानी तो लेकर चली जाती है और नई देकर चली जाती हैं। तो इसीलिए जो फ्लड प्लेन्स होते हैं वो बहुत ही फर्टाइल प्लेन्स होते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि दुनिया का सबसे फर्टाइल प्लेन्स मैदानी क्षेत्र का नाम क्या है? बताइए कमेंट बॉक्स में सभी लोग, फिर हम लोग आगे वाला क्वेश्चन लेते हैं। ठीक है, चलो बहुत अच्छे, जल्दी जल्दी बताइए। राइट, फिर है हमारा, <clears throat> यहां तक कोई दिक्कत नहीं ना पिछले वाले क्वेश्चन में, परफेक्टली समझ में आ गया। तो मेरा मुद्दा यह था कि अपन ने एक क्वेश्चन किया, इनको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए, साथ ही साथ में नई नई चीजें पता चल रही हैं कि एलुवियल सॉइल हमें पता चला, दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा जिसको हम लोग सुंदरवन डेल्टा मौजूद है वो हमारे इंडिया में है। उसी प्रकार और भी मैंने आपको ये चैनल क्या होते हैं, आप इसको मिएंडर्स क्या कहते हैं, ये आप इसको रेफर कीजिएगा, पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगी। आंसर आने स्टार्ट हो गए, इंडस गंगा ब्रह्मपुत्र प्लेन। तो हम लोग ऐसा कह सकते हैं Indo Gangetic plain is the most fertile plains of world. पूरी दुनिया का इंडो गैंगेटिक, इंडस और गंगा नदी के द्वारा जो प्लेन बनाया जाता है वो सबसे ज्यादा फर्टाइल प्लेन्स है दुनिया में। फिर है in desert regions steep sided deeply undercut and overhanging rock ridges separated by long grooves in relatively softer rocks are known as। आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, इसको पढ़िए आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। आपके पास एक मिनट का समय रहता है, एग्जाम में भी रहेगा, कोई परेशानी वाली की बात नहीं है। किसकी बात हो रही है? डेजर्ट रीजन मतलब मरु प्रदेश, रेगिस्तान की बात हो रही है। स्टीप साइड का मतलब होता है, एक तो ये है, एक ये है, तो तीखी ढलान किसकी है? तीखी ढलान इसकी है, तो इसको हम लोग स्टीप साइडेड बोलते हैं। उसी प्रकार ये क्या है? ये जेंटल स्लोप्स है, ठीक है। जुल्फिकार जी का आंसर है सेकंड में D, ventifacts. What about others? Bittu, Richa, सभी लोग पार्टिसिपेट कीजिए, जो भी लाइव देख रहे हैं सभी लोग पार्टिसिपेट कीजिए क्लास के अंदर। लॉन्ग ग्रूव्स का मतलब होता है जैसे इस तरह से, मैं आपको अभी दिखाऊंगा फॉर्मेशन, इस तरह से कटिंग होती है, इनको लॉन्ग ग्रूव्स कहते हैं। ये डेजर्ट का है, ये आपको याद रखना है।
यानी कि मैं यहाँ पर जो टी है उसको ऐसे लिख सकता हूँ, टी को क्या लिख सकता हूँ,
बोलो हाँ कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने आपको बताया ना, इन डेजर्ट रीजन मतलब मरु क्षेत्रों में स्टीप साइड में तीखी ढलान वाले और डीपली अंडरकट, मतलब इस तरह से अंडरकट है, जो ये एक, एक ही रॉक थी, बीच में से पूरी तरह से काट दिया गया है इस तरह से, ठीक है। जो सॉफ्टर रॉक्स थी वो तो कट गई और जो हार्ड रॉक्स थी वो इस तरह से बच गई। तो इस तरह का फॉर्मेशन आपको डेजर्ट में पाया जाता है, उसी का नाम पूछा गया है, ठीक है ना। और ध्यान दें कि इन, इन शब्दों से डरे नहीं, ये दूसरे भाषा के शब्द हैं, बट आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जानने के लिए, बिकॉज इसका आंसर है यार्डंग्स। अब मैं आपको बताता हूं, देखो बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, इसमें, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। ये देखिए, ये वो लैंडफॉर्म्स हैं जो कि इरोजन के कारण बने हुए हैं। सबसे पहली बात तो ये के टू, ठीक है। ये है यार्डंग जिसकी बात हो रही है, जो आंसर है हमारा कि ये रेगिस्तान के अंदर इरोजन होता है। किसकी वजह से हो रहा है? हवा की वजह से। रेगिस्तान में पानी तो आ नहीं सकता, नहीं आ सकता ना। देखो दिमाग लगाओ, बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है। डेजर्ट में जो भी अपर्दन क्रियाएं होंगी, इरोजनल एक्टिविटीज होंगी, वो हवाओं के माध्यम से ही होंगी। अब आप देखिए ये सारे के सारे जो दिख रहे हैं, यार्डंग्स देखो, जियोगन, ब्लो आउट्स, ये सारे के सारे हमारे डेजर्ट फिनोमिनन है, डेजर्ट में हवा के कारण बने हुए हैं, ये आपको याद रखना है। इंसलबर्ग्स, डेजर्ट पेवमेंट, इस तरह के छोटे छोटे टुकड़े, और इसको बोलते हैं ड्राई कांटर, ठीक है। तो देखो स्टूडेंट्स, स्टोन लेटिसेस जैसी कोई चीज नहीं होती है, ये फालतू कंफ्यूज करने के लिए दे दिया था, ऐसी कोई चीज ही नहीं है। ड्राई कैंटर क्या होता है हमारा, ये इस तरह का पाया जाता है। ड्राई कांटर, त्रिभुज दिख रहा है, कैन यू सी द त्रिभुज, ट्रायंगल दिख रहा है ना आपको?
टुकड़ों में बांट दिया, ये पैच की वजह से।
आपको मैं जूम करके दिखाता हूं, हम ड्राई कंटर की बात कर रहे हैं। ये देखो, ये अलग तरह की चट्टान है, वन टू और थ्री, तीन साइड से घिरी हुई है, इसी के लिए इसका नाम ड्राई कांटर, क्योंकि जो अपना <clears throat> ये जो शब्द है ना ड्राई कांटर, ये जर्मन का शब्द है, जर्मनी से आया है, जर्मन लैंग्वेज का शब्द है, ठीक है बिट्टू। देखो जब हम इसको पूरा मैं समझाऊंगा ना, आप सोचेंगे अच्छा इतना इजी क्वेश्चन था क्या, ठीक है। समझने का प्रयास करना और जुड़े रहो, बिल्कुल कहीं जाना नहीं है, पूरा टाइम देना है। जब भी आपको इस तरह की रॉक फॉर्मेशन दिखे, इसका मतलब है वो ड्राई कंटर है, विंड इरोजन के कारण ही हुआ है, बट अलग स्टाइल के अंदर हुआ है। तीन इसकी साइड है, थ्री एजेस।
तो यहां पर क्वेश्चन के अंदर किसी भी तरह का तीन एजेस का कोई नाम लिखा है क्या? कोई भी त्रिभुज आकार की रॉक्स का नाम लिखा है? नहीं लिखा ना, तो इसमें फिर ड्राई कंटर नहीं करना है। ड्राई कंटर कब करना है? जब थ्री एजेस लिखा हुआ उस क्वेश्चन में आएगा। ओके, <clears throat> थ्री एज कर सकते हो या फिर पिरामिडिकल, पिरामिड भी ऐसा ही होता है ना स्टूडेंट्स। तो अगर आपको कल को पूछ लें कि ऐसे इरोजन का नाम बताएं, ऐसे अपरदन क्रिया का नाम बताएं जिसमें रॉक्स जो होती है वो पिरामिड के आकार की बनती हैं, उसे ही ड्राई कांटर कहा जाता है। यार्डांग्स की बात हो ही गई, यार्डांग्स हैं ये आपके सामने, ये दिख रहे हैं। अब देखो ये एक ही रॉक थी, बहुत विशाल का कोई रॉक थी, बट हुआ क्या, ये जो रॉक बच गई आप लोगों के सामने, ये है हार्ड रॉक, ये कोई पक्की रॉक थी, विंड इसको तोड़ना चाह रही थी पर इसके आसपास की जो रॉक्स थी उनको तोड़कर ले गई, बिकॉज वो हल्की रॉक्स थी, वो सॉफ्ट रॉक्स थी, ये हार्ड रॉक्स हैं। आई बात समझे? बहुत अंडर कटिंग की हुई है, ऐसा लगेगा क्या बीच में ये खड़ा है, ऐसे स्टोन अचानक से एकदम डेजर्ट इलाका रहेगा, आपको देखो दूर दूर तक कुछ नहीं दिखेगा, अचानक से इस तरह की एक आपको रॉक दिखाई देगी, तो आप समझ जाए। और ये क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में, अपन को ब्लैक एंड व्हाइट के अंदर पूछा जा सकता है ये चीज, तो आप इसको याद रखिएगा। ये आपको मैं कलर्ड में दिखा रहा हूं, यूजीसी आपको ब्लैक एंड व्हाइट में पूछ सकती है, तो इन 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 शेप्स को आपको याद रखना होगा, याद रखें, ठीक है। <clears throat> जियोगन को याद रखने की इतना इजी है, मशरूम शेप्ड है, can you see the mushroom shaped? ये ये इसका स्टेम है, ये इसका मशरूम है, ये स्टेम है, ये इसका मशरूम है। तो मशरूम शेप्ड की जो भी रॉक्स होंगी उन्हें हम लोग जियोगन कहेंगे। पिरामिडिकल का ये हो गया और यार्डंग्स का ये हो गया। यार्डंग्स जो होते हैं वो त, दो तरीकों से बनते हैं, एक तो जो मिट्टी होती है वो और प्लस विंड, ठीक है। तो इसमें इस रॉक के में जो भी लूज मटेरियल्स थे ना वो सारे के सारे हट गए, आप याद रखें। और इनकी जो लंबाई होती है, यार्डांग्स की लंबाई होती है वो बहुत किलोमीटर्स में हो सकती है स्टूडेंट्स। इस तरह के फॉर्मेशंस दिखाई देते हैं। आ रही बात समझ में? मतलब यहां वाली जो रॉक्स थी, यहां वाली जो रॉक्स थी वो तो कट हो गई, और इतने लंबी लंबी जो रॉक्स हैं किलोमीटर में, छोटी नहीं, ये तो बहुत छोटा आपको फोटो दिखाया गया है, ऐसा बनता है, आप इसको याद रखें। उसके बाद में आता है वेंटिफैक्ट।
तो स्टूडेंट्स ये जो ड्रैकाइंटर था ना, ड्रैकाइंटर ये एक वेंटिफैक्ट रॉक का प्रकार है कि विंड के द्वारा पॉलिश कर दिया गया है इसको, इसकी पॉलिश कर दी गई है। ये रॉक ओरिजिनल ऐसी नहीं थी, बट रॉक्स, अ, विंड इरोजन के कारण सैंड जो मिट्टी उड़ती है, जब मिट्टी उड़ती है और किसी के बार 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 टच होती है तो उससे भी अपरदन क्रियाएं होती हैं। तो dreikanter is a part of ventifacts only. तो वेंटिफैक्ट्स को कहते हैं ये, ठीक है, याद रह जाएगा। तीन साइड्स होते हैं वेंटिफैक्ट में और वो पॉलिश्ड रहती है, चमकती हुई आपको दिखाई देंगी, ठीक है। चलो, तो आई होप ये क्लियर हो गया होगा। इंसलबर्ग क्या होते हैं भैया? इंसलबर्ग भी यही चीज होती है कि बहुत बड़ी एक चट्टान रही होगी, ओके, पूरी चट्टान, पूरा प्लेट्यू, पूरा माउंटेन खत्म हो गया और अचानक से आप, आप एकदम फ्लैट, दूर दूर तक एकदम प्लेन जमीन है, मैदानी प्रदेश है, बट वहां पर आपको दिखाई देगा कि बीच में अचानक से एक रॉक आपको रॉक दिखाई देगी इस तरह की, है ना? आप एकदम प्लेन चल रहे हो, मैदानी प्रदेश है और अचानक से इस तरह का इंसलबर्ग आ जाएगा। तो इसका मतलब क्या है कि उस बहुत बड़ा यहां पर कोई रॉक रहा होगा और वो पूरा का पूरा इरोजन, अपरदन हो गया उसका, बट ये रह गया। इसको हम लोग मोनाड रॉक्स भी कहते हैं, मोनाड रॉक। और मोनाड रॉक्स मैं बता दूं, उलुरुज रॉक,
और कंडक्टिंग मैटर के अंदर कितना
उलुरु रॉक, उलुरु, उलुरु रॉक जो कि ऑस्ट्रेलिया में प्रेजेंट है, वो एक इंसलबर्ग का ही प्रकार है। और उस उलुरु रॉक को वहां के जो ट्राइबल एरियाज हैं, ट्राइबल जो लोग हैं, वो इसको पूजते हैं उलुरु रॉक को। तो इसको आपको याद रखना है, वो एक मोनाड रॉक का ही प्रकार है। ठीक है स्टूडेंट्स, आगे बढ़े, आई होप ये क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। और कुछ भी डाउट हो मुझे तुरंत पूछते रहो, कुछ भी आपको फीडबैक देना हो यही आपको देना है और एंड तक आपको जुड़े रहना है। आगे आता है, कल से मैं जो क्वेश्चंस हैं वो हिंदी में भी लेकर आऊंगा, जिससे आपको बार-बार परेशानी नहीं हो, अपन ज्यादा क्वेश्चंस कर पाए। ठीक है, अब देखो फीडबैक देने से ही होता है ना, मैं सोचा कि आपका हो जाएगा बट प्रॉब्लम आ रही है ना, तो इसको जरूर सॉल्व कर देंगे, यही काम है, कोई इश्यू नहीं है। फिर आता है subduction zones of tectonic plates are referred to as rift zone, landlocked zone, buffer zone या फिर बेनियोफ जोन। केटू, बिट्टू, जुल्फिकार, सभी लोग इसका आंसर बताइए।
ये फर्स्ट वाला जो गोला किया है और एक आपका ये आप आपके यहाँ चले आगे बढ़े। क्लियर?
आप थ्री में डी बता रहे हैं, बेनियोफ जोन बता रहे हो जुल्फिकार जी।
क्वेश्चन मैं वापस बता देता हूं। Subduction zones of tectonic plates are referred to as, जल्दी से बताइए, जल्दी से। हाँ जी, बेनियोफ जोन आंसर आ रहा है बिट्टू का, जुल्फिकार का। चलो आंसर है बेनियोफ जोन, ठीक है, ऑप्शन डी को लॉक कर दिया जाए। यस डेफिनेटली करेक्ट, ठीक है। अब देखो, सबसे पहले जिनको मैं, जिनको नहीं आता है उनको बता दूं कि सबडक्शन जोन्स क्या होते हैं। ओके, ये देखो, ये दो प्लेट है आपके सामने, ये ओशन की प्लेट है, ये ओशनिक प्लेट है, ये हमारी कॉन्टिनेंटल प्लेट्स है। कैन यू सी दिस? दो प्लेट हैं। हम लोग कहां रहते हैं? हम लोग यहां रहते हैं। यहां पर आपको पानी दिखाई देता है, जो यहां पर है ना बीचेस वगैरह होते हैं, आप लोग घूमने जाते हो ना गोवा इधर सब, तो ये बीच आपको दिखाई देता है। उसके नीचे देखो ये सब चीजें चल रही होती है। ध्यान देने की बात करना बहुत इंटरेस्टिंग है, आप जब समझेंगे तो geography में आपको इंटरेस्ट आने लगेगा। ओके, जो स्टूडेंट्स अपने पीयर प्रेशर में आके geography ले, ले रखी है उन्होंने, उनको भी मजा आने लगेगा, ठीक है। बहुत लोग ऐसे होते हैं कि geography लेनी नहीं थी बट ले ली और अब समझ नहीं आ रहा कि हो क्या रहा है, तो उनको बिल्कुल परेशान नहीं होना है। देखो यहां पर हम लोग निवास करते हैं तो वो है कॉन्टिनेंटल लिथोस्फीयर। कॉन्टिनेंट मींस महाद्वीप, जहां पर हम लोग रहते हैं। उसी प्रकार जो ओशन होता है उसके नीचे भी एक लेयर होती है, उसे हम लोग ओशनिक लिथोस्फीयर कहते हैं। लिथोस्फीयर का मतलब होता है रॉक, लिथो मींस रॉक, ठीक है। अब देखो सबडक्शन जोन क्या है? कॉन्टिनेंटल ये जो प्लेट थी और ओशन की जो प्लेट थी ये आपस में एक दूसरे की तरफ आई, क्या कहते हैं उसको? कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट कहते हैं। ड्रिफ्टिंग, आपने देखा ना मूवी के अंदर ड्रिफ्ट करते हैं, गाड़ियों को घुमा रहे होते हैं, टायरों को इस तरह से, तो ड्रिफ्टिंग कहलाती है कि एक जगह से दूसरी जगह ड्रिफ्ट हो रही है, चल रही हैं। तो ये जब आपस में टकराती हैं इसे टेक्टोनिक प्लेट्स कोलिजन कहा जाता है। कि ये जो प्लेट्स हैं इन्हें टेक्टोनिक प्लेट्स कहा जाता है सबसे पहले तो। अब ओशन की जो प्लेट है ये ही नीचे क्यों गई, ये आपके मन में सवाल आना चाहिए। जो क्यूरियोसिटी मैं पैदा करना चाह रहा हूं आप लोगों के अंदर वो यही है कि ओशन फ्लो, ओशन की जो क्रस्ट है और जो कॉन्टिनेंटल की जो क्रस्ट थी, महाद्वीप की जो क्रस्ट थी, इनमें से ओशन की जो क्रस्ट है वो ही नीचे क्यों गई? इसका आंसर पता है क्या आपको? इसका आंसर ये है कि ओशनिक जो लिथ-, जो क्रस्ट है वो कॉन्टिनेंट की क्रस्ट के मुकाबले क्या है, भारी है।
तो कॉन्टिनेंटल जो क्रस्ट है वो लाइट वेट है और जो ओशनिक जो क्रस्ट होती है वो डेंस होती है, उसमें घनत्व ज्यादा होता है। तो जब भी कोलिजन होता है तो आपको पता है जब कोई दो चीज आपस में कोलाइड करेगी इस तरह से, तो जो हल्की होगी वो ऊपर की तरफ उठ जाएगी और जो भारी होगी वो इस तरह से नीचे की तरफ चली जाएगी। ये का, ये होता है हमारा सबडक्शन कहलाता है, ठीक है। अब देखो, अब मुझे ये बता दो कि जब दो प्लेट्स आपस में टकराती हैं तो ये कौन सी प्लेट बाउंड्री मैंने आपको geomorphology में करवाया है। और ऐसा मान लीजिए अगर आप इसको नहीं बता पा रहे हो, इसका मतलब आपके फंडामेंटल्स कमजोर हैं, ठीक है। आप मुझे ये बताइए, जब दो प्लेट्स आपस में इस तरह से टकराती हैं तो वो कौन सी प्लेट बाउंड्री कहलाती हैं? बिट्टू, केटू, जुल्फिकार जी, सभी लोग बताइए, आंसर बताओ इसका, फिर मैं आगे बढ़ सकता हूं, तभी मैं इसको समझा सकता हूं आप लोगों को। क्या हुआ? देखिए, तीन तरह की प्लेट बाउंड्रीज होती हैं। एक होती है कन्वर्जेंट, जिनको नहीं पता है उनको बता दूं। दूसरी होती है डाइवर्जेंट और तीसरी होती है ट्रांसफॉर्म। समझने का प्रयास करो, ये बहुत बेसिक चीज है स्टूडेंट्स, गलत नहीं होनी चाहिए, बिकॉज किसी की नहीं होगी geography जो पढ़ रहा होगा अभी। और इस स्टेज पे आके तो बिल्कुल आपको पता होना चाहिए कि कन्वर्जेंट, डाइवर्जेंट और ट्रांसफॉर्म क्या होती है। तो कन्वर्जेंट बाउंड्री इज जब दो प्लेट्स आपस में टकराती हैं तो एक प्लेट जो होती है, जो जिसकी डेंसिटी ज्यादा होती है, वो नीचे की तरफ चली जाती है, सबडक्ट हो जाती है, ठीक है, यस, कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्री। जब दो प्लेट्स आपस में दूर जाती हैं तब इसके नीचे का जो मैग्मा होता है वो ऊपर की तरफ निकल आता है। यह कहलाती है डाइवर्ज, डाइवर्ज हो जाना, दूर चले जाना। ट्रांसफॉर्म बाउंड्री का मतलब यह है कि दो सनी देओल आ गए और कोई भी झुकने को तैयार नहीं है, ठीक है। दो प्लेट्स आई और कोई भी सबडक्ट नहीं हो रही है, कोई भी डाइवर्ज नहीं हो रही है, तो वो क्या करेगी? जब आपस में दो लोग टकराते हैं, जैसे पंजा लड़ाते हैं ना हम लोग कि आप, तो अगर दो आपके सामने वाला जो अपोनेंट है वो भी एग्जैक्ट सेम रहता है तो आपके हाथ छूट जाते हैं इस तरह से। नोटिस किए ना आपने, देखा होगा लोगों को। तो वो ही ट्रांसफॉर्म कहलाता है कि जो स्लाइड पास्ट हो जाती है, इस तरह से टकराई तो ना तो कोई नीचे जा रहा है ना कोई ऊपर जा रहा है, इस तरह से इस स्लाइड हो गई। तो ये स्लाइडिंग जो होती है वो ट्रांसफॉर्म बाउंड्री कहलाती है। तो आपके सामने अब ये क्या दिख रहा है, ये कन्वर्जन प्लेट बाउंड्री है। आई होप क्लियर हो गया होगा आप लोगों को।
और स्टूडेंट्स यहां से लेकर पूरा ये जो जोन रहता है इसे हम लोग बेनियोफ जोन कहते हैं, ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है, बेनियोफ जोन कहते हैं। और आपको एक सवाल पूछा जाता है एग्जाम में कि ओशन फ्लोर्स ज्यादा यंग हैं कि कॉन्टिनेंटल जो क्रस्ट है वो ज्यादा यंग है। बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में कि ओशन का जो क्रस्ट है वो ज्यादा यंग है कि कॉन्टिनेंटल जो लिथोस्फीयर है, कॉन्टिनेंटल क्रस्ट कौन यंग है कि, ठीक है ना, बताओ।
सिग्मा कितना था? क्यू बाई ए, रिजल्ट कितना आएगा?
हाँ बहुत अच्छे, आप कह रहे हो कि कॉन्टिनेंटल क्रस्ट ज्यादा यंग है। एक काम करो, बोरिया बिस्तर समेटो, ठीक है, और कोई और कुछ करो, ये ugc net वगैरह का तो mh set का तो रहने दो आप, ठीक है। अगर ये छोटी सी चीज नहीं पता है जो कि प्रीवियस ईयर में भी पूछी गई है, ऐसा कैसे कर सकते हो आप? geomorphology का बेसिक कॉन्सेप्ट है स्टूडेंट्स ही, तो याद रखें। नहीं भैया नहीं, ओशनिक क्रस्ट ज्यादा यंग है, more young than continental crust. ऐसा क्यों है? इसका जो आंसर है वो आपके सामने ही है कि जो ओशनिक क्रस्ट होती है वो बार-बार सबडक्ट होती है और इसकी रिसाइकलिंग होती हुई रहती है। आप समझ रहे हो, इसकी रिसाइकलिंग हो रही है, नीचे की तरफ जाती है तो यहां पर टेम्परेचर बहुत ज्यादा गर्म है, यहां की जो रॉक्स हैं, जो ये जो रॉक्स ऊपर से आ रही थी, ये रॉक्स क्या हो गई, पिघल गई, पिघलकर मैग्मा के रूप में, वोल्केनो के रूप में वापस ऊपर आ गई। ये दिख रहा है आपको? तो ये चलता रहता है, ये रिसाइकलिंग चलती रहती है स्टूडेंट्स ओशन के मामले में। तो इसीलिए ओशनिक जो क्रस्ट्स होती हैं वो they are more younger than continental lithosphere, continental crust, because continental जो क्रस्ट्स होती हैं वो तो इतने सालों तक कोई सबडक्शन ही नहीं हो रहा उनका। तो ये आंसर सही है, ठीक है, समझ में आ गया। और जिसको नहीं पता था अब पता चल गया। तो ये मेरा मोटो था बताने का, ठीक है। तो मैंने आपको प्लेट बाउंड्री समझा दी, साथ ही साथ में कौन ये क्वेश्चन पूछा गया है प्रीवियस ईयर में कि कौन सी ज्यादा यंग है, मैंने आपको ये बता दिया। आगे बढ़ते हैं। The Indian Ocean Dipole refers to option A is irregular oscillation of sea surface temperatures on the eastern and western sides of the Indian Ocean. Option B is the origin and development of tsunamis in the Indian Ocean. Option C is the effect of Antarctica on the Indian Ocean. Option D is snow melt water oscillation in the Indian Ocean.
क्या पूछा गया है? इंडियन ओशन डाइपोल। अब किसी किसी को नहीं पता होगा तो ये स्टूडेंट्स मानसून को प्रभावित करने वाला एक कारक है, एक फैक्टर है। जैसे हमारा एल नीनो, ला नीना, आपने सुना है ना, एनसो जो सदर्न ऑसिलेशन है, उसी प्रकार इंडियन ओशन डाइपोल भी एक फिनोमिनन है। तो आपको पूछा गया है इसकी डेफिनेशन,
What is the force of repulsion between the northern hemisphere and the southern?
जल्दी से बताइए। जुल्फिकार जी का तो आंसर आ भी गए, देखो इतना जल्दी इस तरह से आंसर करो, यहां पर जल्दी जल्दी करो, गलत हो जाए कोई बात नहीं है, ठीक है, उसको सही कर लेंगे अपन, पर जल्दी कीजिए, टाइम मैनेजमेंट बहुत जरूरी है यूजीसी के एग्जाम में या फिर महाराष्ट्र सेट, कोई सा भी अपना सेट का एग्जामिनेशन के अंदर आपको टाइम बहुत कम मिलता है, प्रॉब्लम यही है। तो सबसे पहले आपको एक नई चीज बताता हूं मैं। इंडियन ओशन डाइपोल को इंडियन नीनो भी कहा जाता है। जैसे एल नीनो होता है ना, एल नीनो, उसी प्रकार इंडियन ओशन डाइपोल को इंडियन नीनो कहा जाता है। ओके, अब इसमें होता क्या है स्टूडेंट्स कि जैसे मान लो ये हमारा इंडियन ओशन है, अब समुद्र है तो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ तो जरूर होगा, ऐसे तो है नहीं कि पूरे विश्व में फैला हुआ है, है ना, इसके कोई ईस्ट वेस्ट बाउंड्री जरूर होगी, मानते हो कि नहीं? तो सपोज करो ये हमारी वेस्टर्न बाउंड्री इंडियन ओशन की और ये हमारी ईस्टर्न बाउंड्री है, ठीक है। अब दो तरह के इंडियन डाइपोल होते हैं। सबसे पहले तो ये एक चीज पता चल गई। दूसरा होता है, एक तो होता है पॉजिटिव इंडियन डाइपोल और एक होता है नेगेटिव इंडियन, ये नेगेटिव आईओडी लिख सकते हैं, ठीक है। शॉर्ट फॉर्म में आपको हमेशा आईओडी दिखाई देगा। ध्यान से एकदम सुनना, कॉन्सेप्ट क्लियर बहुत जरूरी है। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया तो इस तरह के जैसे 20 क्वेश्चंस आपको पूछ लिए जाएं, ugc NET, यूपीएससी, यूपीपीसीएस कहीं हो चाहे से, है ना, जैसे असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्जामिनेशंस हो, अगर एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे तो नेक्स्ट टाइम आपको इंडियन ओशन डाइपोल परेशान ही नहीं करेगा। ओके, अब देखो <clears throat> पहले इसका आंसर बता दूं। आंसर है irregular oscillation of sea surface temperatures, कि अपना इंडियन ओशन का जो टेम्परेचर है ये ईस्ट, कभी तो ये गर्म हो जाता है वो ठंडा पड़ जाता है, कभी वेस्टर्न साइड गर्म हो जाती है तो ईस्टर्न साइड गर्म हो जाती है, है ना। तो ये फ्लक्चुएशन चल, चलता रहता है, ये इरेगुलरिटी है, हर बार नहीं हो रहा है। और जब ईस्टर्न साइड गर्म होता है तब वेस्टर्न ठंडा, वेस्टर्न गर्म होता है तो ईस्टर्न ठंडा, और उसकी वजह से उसकी वजह से क्या? उसकी वजह से मानसून की जो हवाएं होती हैं, जो मानसून की विंड्स होती हैं, वो इंपैक्ट करती है, वो इफेक्ट होती है। ठीक है, हाँ के टू जुल्फिकार दोनों का आंसर आपको एकदम सही था स्टूडेंट्स, बहुत अच्छा है। अब देखो ये पॉजिटिव आईओडी और नेगेटिव आईओडी क्या है, ध्यान देना। जब वेस्टर्न इंडियन ओशन का जो पार्ट है <clears throat> वो वार्म हो जाता है तो इससे क्या होता है, पॉजिटिव आईओडी बनता है। और जब ईस्टर्न वाला गर्म, ईस्ट, ईस्टर्न वाला वार्म हो जाता है तब क्या बनता है, नेगेटिव आईओडी बनता है। ध्यान देना बिल्कुल। अब हमारे इंडिया के लिए कौन सा अच्छा है भैया? हमारे इंडिया के लिए पॉजिटिव आईओडी अच्छा है। जब अगर इंडियन ओशन का वेस्टर्न पार्ट गर्म होगा, वहां पर पॉजिटिव आईओडी बनेगा। उससे क्या होगा, मानसून की हवाएं और भी इंटेंस आएगी हमारे इंडिया की तरफ। उससे क्या होगा, हमारे मानसून अच्छा होगा। तो पॉजिटिव आईओडी का मतलब हमारे लिए अच्छा है, पॉजिटिव है हमारे लिए। और नेगेटिव आईओडी का मतलब हो गया हमारे लिए वो नेगेटिव है। इससे क्या होगा, अगर eastern side of Indian ocean अगर वार्म हो गई तो जो हवाएं अपने इंडिया की तरफ जा रही थी, जो हवाएं हमारी इंडिया की तरफ आ रही थी, मानसून हवाएं, ठीक है, ये मानसून की हवाएं हैं, ये इंडिया पर ना आकर इधर पैसिफिक, ईस्टर्न पैसिफिक ओशन की तरफ, ईस्टर्न इंडियन ओशन जहां पर इंडोनेशिया वगैरह है, यहां पर चली जाएगी, ऑस्ट्रेलिया की तरफ चली जाएगी। तो जो जितनी मानसून की हवाएं हमारे यहां आनी थी उतनी मानसून की हम-, जो विंड्स हैं वो आई नहीं और मानसून वीक हो गया। तो क्वेश्चन क्या पूछे जाते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं स्टूडेंट्स इसके ऊपर। तो याद रखिएगा कि positive IOD is good for India, yes good for India. Positive IOD में क्या होता है, western part of Indian Ocean warm होता है। ये क्वेश्चन बहुत पूछा गया और कंफ्यूज भी बहुत ज्यादा, आप खुद ही देख लो। अगर अभी तो मैंने आपको समझा दिया, बट कुछ, कुछ समय बाद में आपको ये याद खुद नहीं रहेगा, इसलिए बार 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 रिवीजन की जरूरत है। ठीक है, आई होप ये क्लियर हो गया होगा स्टूडेंट्स, क्लियर हो गया? आगे बढ़े, K two, Zulfikar, Bittu, everything clear? चलो बहुत अच्छी बात है। फिर आता है ये देखो, This is positive IOD, जिसमें हमारा इंडियन ओशन है वो वेस्ट साइड में, आ, इस, इस साइड में गर्म हो रहा है, तो यहाँ पे जो हवाएँ होती हैं यहाँ पे लो प्रेशर बन जाता है ना, आ, तो जो यहाँ पे जो हवाएँ होती हैं वो यहाँ से भी यहाँ पे हैवी रेन्स वगैरह करती हैं। उसी प्रकार अगर ईस्ट वाला हो जाएगा तो हमारे इंडिया की तरफ आप देखेंगे कि यहाँ पर कोई भी हैवी रेन नहीं हो रही है, सारा का सारा इंडोनेशिया, ये जो आसियान कंट्रीज है वहां पर हो जा रहा है। तो negative ID is negative for India, that's it. फिर आता है what is the term for the weathering process also known as onion weathering? Floral effects, oxidation, solution या फिर एक्सफोलिएशन। क्या होगा? ओनियन वेदरिंग, थोड़ा सा अगर आपको नहीं भी पता चल रहा है ना, आप इसको गैस वर्क कीजिए। अगर आपको नहीं पता है कि ओनियन वेदरिंग क्या होती है, पहली बार ये शब्द सुन रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप जियोग्राफर्स हो, फ्यूचर असिस्टेंट प्रोफेसर्स हो, थोड़ा सा दिमाग लगाइए, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओ, और ओनियन जो खाने वाला ओनियन है ना, उसी से ये नाम लिया गया है। तो जुल्फिकार जी कह रहे हैं एक्सफोलिएशन, व्हाट अबाउट अदर्स, जल्दी से जल्दी बताइए। ओनियन वेदरिंग का एक और नाम भी है, कल को मान लो अगर आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाए ओनियन वेदरिंग के अलावा, तो वो है स्फेरोडियल।
इंटीग्रेट करेंगे थीटा जीरो से
स्फेरोडियल वेदरिंग। स्फेरोडियल का मतलब स्फेयर, स्फेयर मतलब ये गोल जो होता है स्फेयर होता है ना, इस तरह से।
एफ जेड कितना था? एफ जेड था सिग्मा इंटू ई एवरेज। ई एवरेज आपका कितना है निकाल के सिग्मा आप
हाँ चलो आंसर देखते हैं, मैं बताता हूं आपको और देखो आपको समझ में आ जाएगा। एक्सफोलिएशन का मतलब आपने देखो एडवर्टाइजमेंट वगैरह देखे होंगे तो आप नोटिस करना जो हमारे फेस वॉश वगैरह होते हैं, जो फेस मास्क होते हैं, जो हम लोग पूरा ना लगाते हैं फेस के ऊपर और कुछ को कुछ समय तक रखते हैं और फिर बाद में उस मास्क को उतार लेते हैं, आपने ध्यान दिया होगा कभी, तो वो एक्सफोलिएशन मास्क लिखे हुए आते हैं कि वो हमारी जो डेड स्किन होती है उसको निकाल देते हैं, मतलब लेयरिंग कर देते हैं हमारे। तो बेसिकली वहीं से ये शब्द निकल कर आया कि ओनियन वेदरिंग। ये हमारा ओनियन जो प्याज होता है और उसकी जो लेयरिंग्स होती हैं उस तरह से वेदरिंग होती है, उसे ओनियन वेदरिंग कहा जाता है और उस प्रोसेस को एक्सफोलिएशन कहा जाता है। अब देखो ये रॉक देखो किस तरह से धीरे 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 इसकी जो लेयर्स हैं वो उखड़ती गई, उखड़ती गई और नई नई जो नीचे वाली लेयर्स आती गई इरोजन के कारण वो भी खत्म होती गई। कैन यू सी दिस? तो ये हमारा एक्सफोलिएशन का प्रकार है। आपको मैं जूम करके दिखाता हूं, आराम से इसको देखो, देखो किस तरह से ये जो है रॉक टूटी गई है ना।
आई बात समझ में? तो ये डायग्राम्स मैं इसलिए लेकर आता हूं कि जिससे आपके दिमाग में वो रहे कुछ समय तक, आपका जो मेमोरी रिटेंशन है, जैसे ही एक्सफोलिएशन आपके दिमाग में आएगा, ये आपके दिमाग, ये जो फोटो है, ये जो डायग्राम है, ये आपके दिमाग में आ जाना चाहिए तुरंत तरीके से। तो लेयरिंग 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 खत्म खत्म होकर इस तरह से वेदरिंग होती है। और देखो ये जो रॉक है कहीं पर हिली नहीं है, ये कहीं पर गई नहीं है, ये वहीं पर है, ये रॉक वहीं पर है, इसके ऊपर मिट्टी, जो विंड है, जो हवा है, उसने इसको प्रभावित किया है। उसी प्रकार कभी मान लो इसके ऊपर कोई पानी बह रहा होगा, उसने इसको लेयरिंग कर दी, या फिर बाद में जो टेम्परेचर होता है कि दिन में बहुत ज्यादा टेम्परेचर है और रात को बहुत कम टेम्परेचर चला गया तो क्रैक्स पड़ गए। तो इस तरह से अलग-अलग क्रियाओं के माध्यम से हमारी वेदरिंग हुई है, ठीक है। और आपको बोनस बता देता हूं कि स्पेरोइडल वेदरिंग के अलावा इसका एक और नाम भी कहलाते हैं, वो है <clears throat> कंसेंट्रिक वेदरिंग। तो ये तीनों एक ही चीज है, क्योंकि यूजीसी बड़ी स्मार्ट है। ओनियन वेदरिंग नहीं पूछेंगे अगली बार, अगली बार पूछेंगे इस स्फेरोइडल वेदरिंग क्या होती है। अब आपका पढ़ा हुआ है, मैंने पढ़ाया, पर वहां जाके कंफ्यूज हो जाएंगे यार ये क्या उनसे चीज नहीं आ गई। तो इसीलिए हम लोग क्या ये जो क्वेश्चंस हैं वो सॉल्व कर रहे हैं कि इस तरह के जो डाउट्स हैं इनमें बिल्कुल भी गलती ना करें। और थोड़ा कॉमन सेंस आपको जरूर लगाते हुए चलना है, नेगेटिव मार्किंग है नहीं तो आपको करते प्रैक्टिस जरूर करते हुए रहना है। ओके, आई होप मैं ज्यादा स्लो नहीं चल रहा हूंगा। अगर धीरे धीरे हम लोग पेस धीरे धीरे हम लोग पेस इंक्रीज करेंगे। जैसे मैंने आपको देखो डाइवर्जेंट बाउंड्री कन्वर्जेंट आज बता दिया, अब आपके दिमाग में वो बैठ गया कि क्या होता है, इस तरह से टकराती है तो कन्वर्जेंट हो गया, दूर जाती है तो डाइवर्जेंट हो गया। जब आपस में टकराती है तो ट्रेंचेस का निर्माण होता है, जब दूर जाती है तो ओशनिक रिजेस का निर्माण होता है, राइट। और जब ट्रांसफॉर्म इस तरह से स्लाइडिंग होती है तो उसे फॉल्ट्स वगैरह, फोल्ड वगैरह ये सब बनते हैं। तो अब आपको मैं कल नहीं बताऊंगा ये बात, तो हम लोग क्या है डायरेक्ट क्वेश्चन पे जंप कर सकते हैं, इसलिए धीरे धीरे हम लोग पेस को इंक्रीज करेंगे। आज मैं जानबूझ के स्लो हूं क्योंकि मैं कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाहता हूं आप लोगों के, ठीक है, आप याद रखें। और ये भी याद रखना है आपको कि आपका 3 अप्रैल को 8 बजे से महाराष्ट्र सेट के स्टूडेंट्स हैं तो ugc NET के भी एस्पायरेंट्स को दे सकते हैं। जनरली मैं आपको बताऊं कि जो ugc NET का जो लेवल होता है वो सेट के एग्जामिनेशन से थोड़ा ज्यादा होता है। तो आपको जब महाराष्ट्र सेट के जो कैंडिडेट्स हैं जिनका 7 अप्रैल को उनका एग्जाम है, उनके लिए IFAS लेकर आया है mock test, management paper 1, computer science, English, geography, commerce and economics, ये सारे के सारे सब्जेक्ट के आपको mock test free of cost available है। आप जाकर 3 अप्रैल को सुबह 8 से लेकर रात को 8 बजे तक ये मॉक टेस्ट चालू रहेगा। आप कभी भी किसी भी टाइम पे आप इस मॉक टेस्ट को दे सकते हैं। कहां पर अवेलेबल होगा?
IFS की वेबसाइट पर होगा, I F S online dot com आपको ऊपर दिखाई दे रहा है, या फिर जो हमारा एप्लीकेशन है इस पर आप अपने लॉगिन करके, अपना नंबर लॉगिन करके और ओटीपी आपको आएगा, उसमें UGC NET geography सेलेक्ट करना है तो आपको geography का दिखाई देगा। उसी प्रकार अगर वो पेपर वन का एग्जाम देना है तो पेपर वन सेलेक्ट कर लेना, आप चेंज कर सकते हो। रजिस्ट्रेशन आपको UGC NET geography से करना है, जैसे geography का पेपर तो जरूर दिखे और उसके बाद में चेंज कर लेते, करते रहना है, ठीक है। चलो, और साथ ही साथ मैं बता दूं कि जो भी UGC NET के जो एस्पायरेंट्स हैं जिनके एग्जाम जून में होने वाली है, दस जून से आपके एग्जाम है, दस जून से लेकर इक्कीस जून तक की आपके एग्जाम है। geography का कब होगा ये भी पता नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जैसे ही आएगा पता आएगा हम आपको बता देंगे। और यूजीसी की तरफ से नोटिफिकेशन आ चुका है कि आप लोगों के जो, आ, जो फॉर्म्स हैं वो अगले हफ्ते ही लॉन्च हो जाएंगे, ओपन हो जाएंगे, ठीक है। तो कैसे फॉर्म भरते हैं वो मैं सब कुछ बता दूंगा। तो ये रिकॉर्डेड कोर्स आप ले सकते हैं, टेस्ट सीरीज आप परचेज कर सकते हो, और पेपर वन का लाइव बैच है हमारा चलता है, तो आप ये <clears throat> इन तीनों को आप परचेज कर सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं खुद को, और जो आपकी एग्जामिनेशन है उसको आप बेटर बना सकते हैं, ठीक है। और एक और आपके लिए सरप्राइज है कि जो हमारी महाराष्ट्र सेट के जो स्टूडेंट्स हैं, mh set के या फिर UGC NET वाले भी ट्राई कर सकते हो कि हमारी जो टेस्ट सीरीज है, मॉक टेस्ट अलग है, तीन अप्रैल को होने वाला मॉक टेस्ट अलग है, जो हमारा टेस्ट सीरीज है इसमें आपको यूनिट वाइज टेस्ट मिलेंगे और तीन फुल मॉक लेंथ टेस्ट मिलेंगे, वो सिर्फ एक रुपए, वन रुपी में अवेलेबल है। तो वो भी आप जाकर परचेज कर सकते हो I F S online dot com website पर। और ये सारे के सारे जो सब्जेक्ट्स आपको दिखाई दे रहे हैं इन सभी की टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, ठीक है, ओनली इन वन रुपीज, ठीक है। लैंग्वेज इनकी इंग्लिश रहेगी, इन टेस्ट की जो लैंग्वेज होगी वो, अ, इंग्लिश रहेगी एक बार के लिए। हम लोग ट्राई कर रहे हैं कि जितना हो सके हिंदी में भी लेकर आए students, we are trying our best, ठीक है। धीरे धीरे इंप्रूवमेंट होगा। एक बार के लिए इंग्लिश में है तो आप इसको ज-, अटेम्प्ट तो जरूर करेंगे, ठीक है। हम लोग उसको डिस्कस करेंगे, कोई इश्यू नहीं है। आपको जो भी डाउट होगा मैं यूट्यूब पे आपको डिस्कस कर दूंगा, कोई इश्यू नहीं है, ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो आज के लिए इतना ही, कल मिलेंगे geomorphology के ही साथ मिलेंगे, ओके। पूरे हफ्ते हम लोग geomorphology करने वाले हैं। आज का जो है सेशन आप लोगों के लिए स्लो रखा गया है, क्यों? क्योंकि वो कॉन्सेप्ट भी क्लियर करने हैं। कल भी मैं कॉन्सेप्ट क्लियर करूंगा, बट ये जो बेसिक बेसिक चीजें आज आप लोग गलत कर रहे थे ये आपको नहीं करके आना है, ठीक है। geomorphology को पढ़ के आओ, जो भी नोट्स आपके पास अवेलेबल हैं उन नोट्स को आप पढ़ो, रिवाइज करो, और फिर आप छह बजे UGC NET geography channel पर जुड़ जाओ, ठीक है। तो ये था आपका आज का अपना सेशन। आई होप आपको ये अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को जरूर लाइक करना ना भूलें, ठीक है। लाइक जरूर करके जाएं, अपने सिबलिंग्स के साथ में, फ्रेंड्स के साथ में, फैमिली के साथ में, जो भी तैयारी कर रहा है UGC NET या महाराष्ट्र सेट के लिए, उनको जरूर शेयर करें। और जो स्टूडेंट्स बाद में आते हैं वो भी आप जरूर वीडियो को लाइक कीजिए, उससे हमें भी एक इंकरेजमेंट मिलता है, राइट। तो मिलते हैं कल शाम को छह बजे। See you there, thank you so much.
एक बार करके देखो ये फॉर्मूला आता है कि नहीं आता है। इसका इंटीग्रेशन करोगे डी ए, ठीक है, ये डी ए वाला तो लास्ट ब्रैकेट है ही, ठीक है। फिर ये देखो ये K Q by R square है, एप्सिलॉन नॉट ऊपर मल्टीप्लाई हुआ है यहाँ पर, तो यहाँ मैं एप्सिलॉन नॉट नीचे मल्टीप्लाई कर।